BEST LAPTOP FOR PROGRAMMING AND COORDING तो बई अगर आप Coding करते हो, अगर आप प्रोग्रामिंग करते हो, ये वीडियो स्पेसली मैं आपके लिए बना रहा हुँ, पलस मैं आपको कहना चाता हूँ अगर आपका बज़र है 90,000 से लेके 2,00,000 है, आज हमें गर आपको बात करो है लेके वालाग तैन थाउजन हो जाता है इस प्राइज रेज्ज में मैंने दो लैप्टब रखे हैं पहला आता है असूस रॉग्जा जी फॉर्डिम दूसरा होता असूस रॉग से ट्रिक्स की अगे अगर मैं बात करूं असूस रॉग्जापरास जी फ मैं इस laptop की बात करूँ इसका जो इसे डिजान तो मिली जाता हूँ उसके साथ सजे specification के recording पूरा loaded है आपको 16 GB RAM मिल जाएगी i7 देखनी को मिल जाएगा 4 GB graphic card मिल जाएगा उसके बाद हम display की बात करें आपको 144 refresh rate के साथ इसके display quality देखनी को मिल जाएगी जो की सच में matter करती है 144 refresh rate सच में matter करता है मैं आपको main specification की बात बता देता हूँ आपको deeply पता चल जाएगा तो यह display की बात हूँ 15.6 inch flash T plus display मिल जाएगी जो की IPS level display जो की 144 refresh rate के साथ आती है 4GB मिल जाएगा 6GB मिल जाएगा operating system की बात का उपको window 10 मिल जाती है बैटरी की बात करो आपको 7-8 hours का बैटरी बैकप पर वाइड कर देता है IPS anti-glade display जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिलते है आप पर सैसर की बात करो आपको AMD राजन 5 देखने को मिलेगा 4600 Hs के साथ storage की बात करो आपको 8GB RAM मिल जाए expandable आपका सकतो 32GB तक प्लस आपको 1TB SSD देखने को मिलगी ग्राफिक काड की बात करों को RTX भी मिल जाएगा DTX भी मिल जाएगा 4GB की और जाने जाएगा आप जा सकते हो अगर आपने 6GB की और जाने आप जा सकते हो operating system की बात को Windows 10 मिल जाते है बैंटरी लाफ की बात करो आपको 10 hours का बैंटरी लाफ पर वाइड कर देता प्राइस की बात को 90,000 के बटर में असूस रॉक जापरस जी फॉरिंग देखने को मिल जाएगा तो यार मेन स्पेसिफिकेशन में आपको दोनों की लैप टॉप्स के बता दिया है अभी बात करते हैं इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए तो यार सबसे पहले में आपको बता दो सूस रॉक्त जी फॉरिंग का डिजान क कल रूगरा ज्यादा अच्य है स्कमपैरेशन कीया जहाए असूस रॉक से ट jurisdiction के साथ बत अर्सूस रॉक से ट्रिक्स के जो स्पैसिफिकेशन है वो ज्यादा तगड़े आपको देखने को मिल जाते हैं कम प्राइज में अच्छे फिच्रस पर वायर करते हैं तो आपने देखना अगर आपको स्टालिस डिजाइन चाहिए अगर आपको स्पैसिफिकेशन लोडिर चाहिए तो भई असूस रॉक से ट्रिक्स आपके लिए पॉर्फ्रक्ट डील हो सकता अभी बात करते हैं कि ये लगों के लिए बने है तो भई अगर आपने प्रोग्रामिंग करने है अगर आपने पोडिंग करने है एज डिवल्पर काम करना जाते हो आगर अगर बात करते हैं अगर आपका भग्रेशelly और मैंने रखे हैं दो लैटआप यह दो लेटओप अगर आपने ने रप्रो काम करना चाछ तो च्रीमैं को बहुत सूट करने वाले मैं बात करना हूं HP Spectre X360 की दोनों laptop बहुत तगड़े हैं international creators हो गए developers हो गए जा कोई भी बन्दा हो गया वह बहुत laptop यह दोनों like करते हैं because इनकी design इनकी build quality इनकी display quality प्लस इनकी जो specification है आपको बहुत तगड़े देखने को मिल जाते हैं जो की touch display processor की बातों को i5 भी मिल जाएगा आपको i7 भी मिल जाएगा storage की बात करूँ आपको 8GB RAM भी मिल जाएगी आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी plus भई अगर आपने 32GB RAM की और जाना है वो भी आपको देखने को मिल जाएगी sht की बात करूँ 128GB से start हो जाती है अगर आपने 1TV तक जाना है आप उसकी और भी जासब तो graphic card की बात करूँ आपको Intel Aries Plus भी देखने को मिल जाएगा 1660 Ti भी देखने को मिल जाएगा अब पर चला जाता है तो भी बात करते है HP Spectre X360 की तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको 15.6 इंच 4K touchscreen मिल जाएगा जो की HP Pen के साथ आते है पर प्रसासर की बात को i7 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 16GB RAM मिल जाते है प्लस आपको 12GB SSD देखने को मिल जाती जाता है operating system की बात करूँ आपको window 10 मिल जाते है latest version 64-bit window मिल जाते है battery की बात करूँ आपको 30 hours का battery backup provide कर देता है प्राइस की बात करूँ मैंने आपको पहले repeat कर दिया कि 90 शाजों से start हो जाता है और इसका budget यार 2,500,000 के budget तक भी चला जाता है तो specification increase decrease होते जाएंगे जितना आप ये करोगे उसके according आपको specification देखने को मिल जाएंगे तो यहार main specification अभी मैंने आपको इन दोनों laptops के भी बता लिए तो भी अगर आपने ऐसा developer काम करना है programming करना है coding करना है उसके बाद भी अगर आपने फोटो एटिंग करना है वीडियो एटि smoothly हो देगा है अब आगे बात करते हैं अगर आपका बुचरे टेड़ लाख से लेकर 2 लुख हो जाता है इस price range की अगर आपको सीधा बोलना चाहता हूं आपके लिए perfect deal हो जातीया Apple Macbook 13 या Apple Macbook Pro as a developer के या as a creator के लिए तो यह बनी ही जारे as a creator के लिए as a developer के लिए अगर आपने programming करना है animation करना है coding करना है 3D animation करना है cartoon draw करते है architecture की study करना है school में पढ़ते है video editing करना है photo editing करना है कोई भी आज तक का आपने कोई heavy software यूज करना है इसी चीज़ के लिए apple macbook बनी है बस मैं आपको यह कहना जाता हूँ आपने 16GB RAM के और जाना आपने 8GB RAM के और नहीं जाना because in future आपको laptop चेंज गरना पर जागा बट अगर आप 16GB RAM ले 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 तो आपके लिए perfect deal हो जकता आपके लिए लेप्टॉप perfect deal हो सकते है आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है घतम अगर आपको मेरी बेच ची लगी यार वीडियो को लाइक करदना कमेंट करदना शियर करदना दोस्तों को बेदना दोस्तों के भी दो दोस्तों को बेदना उनको भी गयतना कि चैनको करते सब्सक्राइब वीडियो को करते लाइक एन इस्टाग्राम पे गले फॉलो लिंक वगार आएर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मेल जगा सोच चालवारे है अभी मेल ते नाक्स्ट वीडियो मेंने झालवारे है झालवारे है थालवार आपको अबचा आपको नक्त feelsयाना कि वीडियो मेल ते ग